हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ ऑटो Gear oil के बारे में, जो कि सिर्फ scooty में डलता है और सारी scooty में डलता है। जो ऑटो Gear oil रहता है वो दोस्तों इस तरह से रहता है, उसके ऊपर लिखा रहता है ऑटो Gear oil और उसका ग्रेड लिखा रहता है कि वो किस ग्रेड का oil है। और जो ऑटो Gear oil डलता है वो दोस्तों scooty में डलता है, क्योंकि उसमें ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन रहता है, एक्सीलेटर के अकॉर्डिंग गियर चेंज होते हैं ऑटोमेटिक। यहाँ से दोस्तों oil डलेगा और यहाँ नीचे से निकलेगा। तो engine के लेफ्ट साइड में ऑटोमेटिक गियर ट्रांसमिशन बॉक्स रहता है scooty में, और सारी scooty में रहता है, बस जगह थोड़ी सी आगे पीछे रहती है। जैसे कि आप यहाँ टी वी एस की बीगो देख सकते हैं, इस पर लिखा हुआ है कि इसमें कितना ऑटो Gear oil डलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं वन ट्वेंटी एम एल लिखा हुआ है और यहाँ से डलेगा दोस्तों, और नीचे की तरफ एक और है तो वहाँ से निकल जाएगा। तो इस तरह से आप अपनी scooty के ऑटो Gear oil को चेंज कर सकते हैं। ऑटो Gear oil चेंज होने की जो पोजीशन रहती है वो बस थोड़ी सी आगे पीछे रहती है, लेकिन सारी scooty में ऑटो Gear oil डलता है और उसको आप चेंज कर सकते हैं। और जो ऑटो Gear oil रहता है दोस्तों वो अलग-अलग ग्रेड के आते हैं। आपकी कंपनी जिस ग्रेड के oil को रिकमेंड करती है उस ग्रेड का oil आप अपनी scooty में डाल सकते हैं। इस पर लिखा रहेगा ऑटो Gear oil, साथ ही में किस ग्रेड का है वो ग्रेड भी लिखा रहता है। ये हीरो प्लेजर के लिए है, इसमें S A E ninety grade का oil डलेगा, जो कि मेरी scooty के मैन्युफैक्चर ने रिकमेंड किया है कि उसमें किस ग्रेड का ऑटो Gear oil डालना है, जो कि यहाँ से डलेगा दोस्तों और यहाँ नीचे तरफ से निकलेगा। और oil जो रहता है दोस्तों वो हर कंपनी अलग-अलग ग्रेड का रिकमेंड करती है कि उसने उसके ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन गियर बॉक्स को किस तरह से डिज़ाइन किया हुआ है और उसमें किस तरह का ऑटो Gear oil सबसे बेस्ट रहेगा। तो यहाँ पर एस ए ई नाइन्टी है, जो कि मेरी scooty के लिए कंपनी ने रिकमेंड किया है। कई कंपनी रिकमेंड करती है engine oil को, जो कि टेन डब्ल्यू थर्टी रहता है या ट्वेंटी डब्ल्यू फोर्टी रहता है, जो कि engine oil में डलता है, वही का वही थोड़ा सा गियर बॉक्स में भी डलता है। तो अलग-अलग कंपनी अलग-अलग ग्रेड को रिकमेंड करती है, तो आप पता कर ले कि आपकी scooty के लिए किस ग्रेड को रिकमेंड किया गया है और उस ग्रेड के oil को परचेस करके आप यहाँ पर ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन बॉक्स में डाल सकते हैं। उसको चेंज करेंगे दोस्तों तो आपकी जो scooty एकदम स्मूथ चलेगी। तो इसको यहाँ से oil डालेंगे और यहाँ से दोस्तों निकालेंगे तो थोड़ी बहुत पोजीशन चेंज रहती है scooty के अकॉर्डिंग। तो कोई कंटेनर लेंगे पुराने oil को निकालने के लिए और इसका जो नीचे वाला बोल्ट है इसको ओपन करेंगे। इसको ओपन करने के लिए यूज़ करेंगे बारह नंबर का पाना, ये हीरो की प्लेजर है, इसमें यूज़ होगा ट्वेल्व नंबर स्पैनर। तो इस हिसाब से मेरे पास टूल्स हैं, अलग-अलग टूल्स होंगे अलग-अलग scooty में, तो आप कर सकते हैं दोस्तों। सबसे पहले इसको ओपन कर देंगे और सारा जो पुराना oil है उसको निकाल लेंगे। ये देखिए इसको ओपन कर दिया है और ये पुराना वाला ऑटो Gear oil आप देख सकते हो किस तरह से। ये जो एस ए ई नाइन्टी ग्रेड का oil है, इसका जो चेंज का इंटरवल है, कितने किलोमीटर पे इसको चेंज करना पड़ता है, वो है दोस्तों दस हज़ार। इसको मैंने आठ हज़ार पे लेकिन चेंज कर लिया है। हर ग्रेड अलग-अलग किलोमीटर पे चेंज होता है, तो आप इसको एक बार कंफर्म कर लें आपके ऑथोराइज सर्विस सेंटर से, उसके बाद आप इसको चेंज कर सकते हैं। सारे ऑटो Gear oil को आप आराम से निकलने दें। ये देखिए दोस्तों किस तरह से निकल रहा है, निकलना बंद हो गया है। उसके बाद नीचे से इसको क्लोज़ कर देंगे और ऊपर से जो नया oil है उसको डालेंगे। क्लोज़ कर दिया है, ये देखिए दोस्तों। इसके बाद नया ऑटो Gear oil है उसको डालेंगे।
ग्रेड में अगर आपको किसी भी तरह की कन्फ्यूज़न है तो उसको आप एक बार क्लियर कर लें अपने ऑथोराइज सर्विस सेंटर जाके कि आपकी scooty में किस ग्रेड का ऑटो Gear oil डलेगा और उसका जो चेंज इंटरवल रहता है दोस्तों कि कितने किलोमीटर पर उसको चेंज करना है वो भी एक बार पता कर लें। उसके बाद आप उसको टाइमली चेंज कर सकते हैं। ऑटो Gear oil चेंज करने से आपकी जो scooty रहती है वो एकदम स्मूथ चलती है, किसी भी तरह का साउंड प्रोड्यूस नहीं होता engine की तरफ से, साथ ही में लॉन्ग ड्राइव पे भी स्मूथनेस बनी रहती है। तो ये रहा दोस्तों नया ऑटो Gear oil. इस तरह से इसको इसके अंदर डालते जाएंगे। ये देखिए दोस्तों, इसमें लिखा रहता है कि इसमें कितनी क्वांटिटी डलेगी, इसका वॉल्यूम कितना है, 120 ml या फिर 100 ml या फिर 150 ml, सारा आपको जो भी है वो scooty पर ही लिखा हुआ मिल जाएगा। थोड़ी बहुत जगह चेंज होगी उसकी लिखे रहने की कि कहाँ पर उसका लिखा है कंटेंट। इसमें डलेगा दोस्तों 120 ml। तो जैसे ही कंटेनर फुल हो हो जाएगा तो यहाँ पर oil जो है वापस आने लगेगा। ये आप देख सकते हैं oil रिवर्स आ रहा है क्योंकि इसका जो कंटेनर है, इसका जो वॉल्यूम है वो फुल हो चुका है। ये देखिए दोस्तों oil निकल रहा है, मतलब इसका जो कंटेन है वो फुल हो गया है। इसके बाद इसको क्लोज कर देंगे और जो ऑटो Gear oil है दोस्तों वो चेंज हो जाएगा। इसको वापस लगा देंगे। अभी मैं आपको पुराना वाला oil भी दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों किस तरह से ख़राब हो गया है। तो इसको टाइमली चेंज करने पर scooty का engine जो है वो ख़राब नहीं होता है, सही रहता है। लेकिन इसको टाइमली चेंज ना करने पर ऑटोमेटिक गियर बॉक्स ट्रांसमिशन में प्रॉब्लम आने लगती है, साथ ही में scooty का पिकअप कम हो जाता है। तो इसलिए आप ज़रूर चेंज करें। new oil देख सकते हैं किस तरह का रहता है। तो ग्रेड को कंफर्म कर लें, कितना oil डलता है उसको कंफर्म कर लें और इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। और दोस्तों इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हीरो की प्लेजर है जिसमें मैंने ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन oil को चेंज किया है, जो कि यहाँ पर भरा रहेगा और engine को स्मूथ चलाने में हेल्प करेगा। सारी scooty में ऑटोमेटिक जो ट्रांसमिशन रहता है वो रहता है और उसमें जो oil डलता है वो भी दोस्तों यहाँ पर डलता है। आप देख सकते हैं engine के इस तरफ कितना डलता है उसकी क्वांटिटी भी आपको यहाँ पर लिखी मिल जाएगी। यहाँ पर 120 ml लिखा हुआ है, देख सकते हैं आप। तो थोड़ी बहुत पोजीशन चेंज रहेगी और आप यहाँ पर अपनी scooty के अकॉर्डिंग उसको देख लें और उसको चेंज कर लें। साइड से चेंज होगा, नीचे से निकलेगा। टी वी एस बीगो में और हीरो प्लेजर में सामने की तरफ से ही दोनों हैं। इसमें भी दोस्तों लिखा हुआ है कि इसमें कितना डलेगा। इसमें लिखा है zero point one two L, L मतलब लीटर, मतलब 120 एम एल हुआ इसका मतलब भी। तो इस तरह से दोस्तों आप पता कर सकते हैं और अपनी scooty को मेंटेन रख सकते हैं, उसको सर्विस की कंडीशन में रख सकते हैं। और इसी तरह की और भी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही में अगर आपको कोई प्रॉब्लम रहती है, कोई कन्फ्यूजन रहता है तो कमेंट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों।